Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों आज फिर से एक और बेहतरीन मैथमेटिक्स का प्रॉब्लम सेट का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं और आपको मुझे बताने में बहुत ज़्यादा खुशी भी महसूस हो रहा है कि ये जो प्रॉब्लम सेट का आज जो लेक्चर वीडियो है फाइनली आखिरी लेक्चर वीडियो होगा आप सभी के लिए। जी हाँ दोस्तों, फाइनली आज के दिन जो हमारा प्रॉब्लम सेट सीरीज है जो लगातार पिछले चार पांच महीने से हम चला रहे हैं, ये फाइनली आज कंप्लीट होगा। मैथ्स वन का जो है वो आज कंप्लीट हो गया, आज हो जाएगा, और मैथ्स टू का जो प्रॉब्लम सेट सीरीज है वो तो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। यानी आज मेरे साथ आखिरी बार आखिरी लेक्चर वीडियो प्रॉब्लम सेट के साथ पढ़ाई कर लो। वैसे तो यार हमने पूरा सिलेबस आपके लिए पढ़ा रखा है, एक नहीं दो दो बार, science, maths, SST, English grammar, Marathi और हिंदी के भी बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो हमने डाल रखे हैं। वन शॉट वीडियोस हो गए, उड़ान बैच के वीडियोस हो गए, लाइव एलएमआर के रिवीजन वीडियोस हो गए, ये सभी टाइप की चीज़ें प्रेजेंट है, तो आप उसको देख के पढ़ाई करते रहो। और अभी इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें आपके लिए मैं लाऊंगा। अभी तो वापस से आपके लिए पढ़ाना शुरू करना है लाइव रिवीजन, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम्स के टाइम पे और उसके पहले ही आ रहे होंगे, तो टेंशन बिल्कुल मत लेना। हम हम आपका साथ इतना आसानी से नहीं छोड़ेंगे, बहुत मेहनत किया है आपके लिए और आगे भी करते रहेंगे ताकि आप लोग अपने मुकाम पे पहुंच सको और अच्छे अच्छे एग्जाम में मार्क्स लेकर आ सको। ठीक है, तो आज का वीडियो लास्ट वीडियो है इस प्रॉब्लम सेट का, जो कि है हमारा problem set six of chapter statistics. तो कई सारे वीडियोस हमने बना दिए हैं जिसमें हमने mean, median, mode, frequency, linear polygon, histogram, pie chart, pie diagram, ये सभी के ऊपर बनाया। आज क्वेश्चन नंबर 17 18 ये भी जो एग्जांपल है पाई चार्ट के ऊपर ही डिपेंडेंट है, तो चलो इसको भी फटाफट से सॉल्व करेंगे और इसको हम लोग खत्म करते हैं आज। ठीक है, इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया है कर लेना यार, अभी तक जुड़ोगे ना, नहीं तो पता चला दसवीं के बाद कहाँ जाओगे कहाँ नहीं जाओगे। तो यार कनेक्टेड रहना मेरे साथ। आपके राहुल सर को आप भूल जाओगे क्या, तो राहुल दादा को भूल जाओगे तुम लोग, इतना मेहनत किया है यार आपके लिए, तो एटलीस्ट दिल में एक जगह छोटी सी दे देना, बस वही डिमांड है मेरा। साथ में एप्लीकेशन अगर आप करना चाहते हो यूज तो जरूर से डाउनलोड करके, बहुत सारी चीजें चल रही है, चाहे वो पेड बैच हो चाहे भी और भी बहुत सारी चीजें हो, वो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। ठीक है, लिंक DESCRIPTION में मिल जाएगा दोस्तों। चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 17, आखिरी सेकंड लास्ट क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन बोल रहा है पहले इसको समझते हैं। क्या बोल रहा है कि मेडिकल चेकअप हो रहा है 180 वुमेन है। टोटल वुमेन कितने लिखो यहाँ पे, टोटल वुमेन, टोटल वुमेन कितने हैं भैया, 180 वुमेन है। 180 वुमेन का आ, क्या हो रहा है, मेडिकल चेकअप होता है हर स्कूल में या फिर हर पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में आ, ये जो होता है मेडिकल चेकअप होता है। तो यहाँ पे वुमेन का हेल्थ केयर सेंटर में गांव के अंदर क्या हो रहा है, मेडिकल चेकअप हो रहा है। उसके अंदर 50 ऐसी वुमेन है जिसमें हेमोग्लोबिन की कमी है, 10 ऐसी है जिसको कैटरैक्ट हुआ है, मोतियाबिंद बोलते हैं I guess cataract को, कैटरैक्ट हुआ हुआ है, 25 को रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर डिसऑर्डर है यानी सांस लेने में दिक्कत है, और जो बच गई है वो हेल्दी है। तो हमें ये सब चीज को पाई डायग्राम में बनाना है, बहुत ईजी है। तो सबसे पहले कैटेगरी बनाते हैं हम लोग, जो कि होगा एक टेबल। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे, एक इस प्रकार से लिखेंगे कि क्या क्या बीमारी है, ठीक है ना, वो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे मेडिकल या फिर result of medical checkup.
क्या आया? Result of medical, result of medical. उसके बाद हम लोग जो ये रिजल्ट ऑफ मेडिकल है वो तो हम लोग लिखेंगे, लेकिन हम लोग लिखेंगे कितने विमेन ऐसे थे, तो number of women, number of women. And last में हम लोग क्या निकालते हैं, जैसे कि आप जानते ही होंगे, हम लोग को निकालना होता है सेंट्रल एंगल। सेंट्रल एंगल के बिना पाई चार्ट बनाना इंपॉसिबल है, तो सेंट्रल एंगल जिसको हम लोग थीटा बोलते हैं वो हम लोग को कैलकुलेट करना होता है। ठीक है, निकालेंगे, निकाल सकते हैं, बहुत इजी है। चलो तो सबसे पहले क्या निकालना है आपको, रिजल्ट ऑफ मेडिकल। क्या क्या चीजें रिजल्ट ऑफ मेडिकल क्या क्या है, तो सबसे पहले आया 50 of them short of haemoglobin. तो सबसे पहले क्या आ गया, हेमोग्लोबिन की कमी, हेमोग्लोबिन की कमी वाली एक होंगे। दूसरा है कैटरेक्ट, कि कुछ लोग को कैटरेक्ट भी हुआ है। फिर उसके बाद कुछ लोग को रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, और कुछ लोगों जो है उसके बाद जो बच जाते हैं कैटरेक्ट के बाद रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, उसके बाद रिमेनिंग हेल्दी है, तो हेल्दी वुमेन, हेल्दी वुमेन। ठीक है, इसमें पार्टीशन बना लेते हैं हम लोग, पार्टीशन तैयार कर लो फटाफट से। अब देखो ध्यान से इस चीज को समझो। जैसे मैंने बोला हेमोग्लोबिन, कितने लोग को हेमोग्लोबिन की कमी है, 50 लोग को, तो यहां पे लिख दो 50, यहां पे लिख दो 50, 50 लोग को हेमोग्लोबिन की कमी है। कैटरेक्ट कितने लोग को है, कैटरेक्ट दिया हुआ है, कैटरेक्ट 10 लोग को है, लिख दो यहां पे 10 लोग। ठीक है, कैटरेक्ट कितने लोग को है, 10 लोग को है। उसके बाद 25 लोग को क्या है, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, मतलब रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के कॉलम में 25 आ गया। एंड बची हुई जो है रिमेनिंग जो है वो हेल्दी है। आप कैलकुलेट कर लो, टोटल है 180, 180 है ना, हाँ 180 में से 180 में से माइनस करना है, तो टोटल कितने थे, 180 थे, 180 में से माइनस कर दो, 50 प्लस 10 60, और ये 60 और ये 85, 80, 180 माइनस 85 कितना बच जाएगा दोस्तों बताओ, 95 बच जाएगा। तो 95 ऐसे होंगे जो हेल्दी वुमेन होंगे, 95 कितने होंगे, हेल्दी वुमेन होंगे। अब इसका सेंट्रल एंगल निकालना है, we know the formula for calculating the central angle. Central angle निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, number of score upon total number, number of score multiply by 360। Number of score कितना है, 50 डिवाइड बाय टोटल कितने में से आ रहा है, कितने वुमेन है टोटल 180, तो 50 बाय 180 मल्टीप्लाई बाय 360, तभी तो निकलेगा सेंट्रल एंगल। ये एक जीरो कैंसल, ये एक जीरो कैंसल, बराबर। अब देखो 18 वन जा 18 होता है, 18 टू जा 36 होता है, बराबर। 50 मल्टीप्लाई बाय 2 इज 100, तो 100 डिग्री आ गया। सेंट्रल एंगल थीटा है ना, डिग्री आ गया 100 डिग्री। वैसे इसका निकालो, 10 डिवाइड बाय 100, 180 मल्टीप्लाई बाय 360, बराबर। एक जीरो एक जीरो कैंसल, 18 वन जा 18, 18 टू जा 36, 2 मल्टीप्लाई बाय 10 इज 20 डिग्री, ये आ गया 20 डिग्री। थर्ड वन 25 है, तो 25 अपॉन 180, टोटल 180 है ना, मल्टीप्लाई बाय 360, कैलकुलेट कर लो, ये एक जीरो एक जीरो कैंसिल, एटीन वन जा एटीन, एटीन टू जा thirty six, two multiply by twenty five fifty, तो ये आ गया फिफ्टी डिग्री। कितना इजी है कैलकुलेट करना, ये नाइनटी फाइव है तो ninety five divide by एक सौ अस्सी मल्टीप्लाई बाय थ्री सिक्सटी, ये एक जीरो कैंसिल, एक जीरो कैंसिल, एटीन वन जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, ये कितना आ जाएगा नाइनटी फाइव मल्टीप्लाई बाय टू, मतलब फाइव टू फाइव टू जा टेन, वन कैरी, नाइन टू जा एटीन, नाइनटीन, वन नाइनटी आ गया, वन नाइनटी डिग्री। ठीक है, अब बस इसी चीज को उठाना है, इसका पूरे का टोटल कितना आना चाहिए, तीन सौ साठ आना चाहिए टोटल एंगल, और यहाँ पे टोटल कितना आना चाहिए, एक सौ अस्सी आना चाहिए, ऑब्वियसली प्लस करके देख लो आप। अब हमें क्या ड्रॉ करना है, पाई चार्ट ना भाई, हमको ड्रॉ तो पाई चार्ट करना है ना, तो हम उसके लिए क्या लगेगा हम लोग को, उसके लिए लगता है क्या बोलते हैं उसको, सर्कल। आप अपना राउंडर ले लो, कंपास, आप सर्कल बनाओ, तो अपने मर्जी का एक सेंटीमीटर का आप सर्कल बना लो। इस प्रकार से मैंने एक सर्कल बना लिया। सर्कल बनाने के बाद उसका एक मिड पॉइंट होगा, वहां ले लो, मिड पॉइंट ले लिया। अब आपको एक एक करके एंगल बनाना है with the help of your protractor. आपको पता है प्रोट्रैक्टर होता है, उसमें एंगल्स बने होते हैं, चांद बोलते हैं, चंदा बोलते हैं, चंदा मामा <laughs> जो भी बोलते हैं। आपके ज्योमेट्री बॉक्स में से प्रोट्रैक्टर उठा लो। यहां से सबसे पहले काम क्या करना है, आपको एक लाइन खींच देना इस प्रकार से, सीधा एक स्ट्रेट लाइन खींच देना, एक बेस मान के चलो, ये आपका एक बेसिक लाइन बन गया। तो सबसे पहला एंगल है हंड्रेड डिग्री। हंड्रेड डिग्री कैसे प्लॉट करोगे, आपका प्रोट्रैक्टर रखोगे, मेरे पास है नहीं यार, मेरा उस दिन ही गायब हो गया, पता नहीं कोई किसी ने ढाप लिया कि क्या कर लिया पता नहीं, मैं इतना ढूंढा मेरे को मिला नहीं, फिर भी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। देखो ये मिल रहा है लेकिन प्रोटेक्टर नहीं मिल रहा है मेरा, ठीक है। चलो हो सकता है कुछ बच्चे आते रहते हैं यहाँ पे, हो सकता है किसी ने गलती से रख लिया होगा, कोई चुराएगा तो नहीं यार, इतना तो <laughs> इतना तो पांच रुपए की चीज कोई चुराएगा नहीं। तो चलो प्रोट्रैक्टर जो होता है वो आपको पता है हंड्रेड डिग्री, उस पर मार्किंग करना है, नाइनटी स्ट्रेट होता है ना, स्ट्रेट नाइनटी होता है, मतलब हंड्रेड लगभग इधर आएगा, तो हम लोग अपने अंदाजा के हिसाब से बना लेंगे। तो समझ लो ये आपका हंड्रेड के आसपास इतना आएगा हंड्रेड, तो ये आपने बना लिया हंड्रेड डिग्री, ये आपका क्या आ गया हंड्रेड डिग्री आ गया, लिख दो यहाँ पे हंड्रेड डिग्री, हंड्रेड डिग्री, ठीक है, ये आ गया। उसके बाद ट्वेंटी डिग्री प्लॉट करना है। ट्वेंटी डिग्री कैसे प्लॉट करते हैं, ये आपके लिए अब स्ट्रेट लाइन हो गया, मतलब बेस लाइन ये हो गया, प्रोटेक्टर यहां रखोगे इस प्रकार से, देखो ये शेप इस प्रकार से प्रोटेक्टर रखोगे और उसके लिए जो ट्वेंटी डिग्री आएगा वो प्लॉट कर लेना है आप लोग को। तो ट्वेंटी डिग्री लेट सपोज इसके आसपास आएगा, ये आपका ट्वेंटी डिग्री इतना होगा, ये आपका क्या आ गया ट्वेंटी डिग्री आ गया, यहाँ पे लिख दो ये आ गया ट्वेंटी डिग्री, लिख दो यहाँ पे ट्वेंटी डिग्री। उसके बाद क्या है पचास डिग्री, अब यहीं से इस पे ये लाइन पे पचास डिग्री बनाना है, पचास डिग्री यहाँ पे आएगा, कम से कम कम से कम इतना आपका पचास डिग्री होगा, इतना तो होगा ना पचास, इतना आपका पचास डिग्री होगा, लिख दो यहाँ पे पचास डिग्री, पचास डिग्री बन गया। लास्ट में एक सौ नब्बे डिग्री, तो ये बचा हुआ पूरा जो होगा वो कितना होगा, ज्यादा ही होना चाहिए ना। देखो गड़बड़ लग रहा है हम लोग को, क्या गड़बड़ लग रहा है, मतलब हमारा अंदाजा कुछ ज्यादा ही हो गया, चेंज करना पड़ेगा अंदाजा, क्योंकि एक सौ अस्सी से बड़ा होता है एक सौ नब्बे, तो एक सौ अस्सी तो ये पूरा सीधा हो जाएगा, समझ में आ रहा है, मतलब इसी के अंदर एडजस्ट करना पड़ेगा देखो, ठीक है। ये अंदाजा हम लोग का ज्यादा भारी पड़ गया, बताता हूं रुको कैसे, इसको मिटाता हूं पहले।
हाँ बताता हूं फिर से, फिर से बताता हूं। चलो ये अंदाजा बना रहे थे इसके लिए, 100 डिग्री और कम होगा ना, देखो देखो ये आपका 90 स्ट्रेट होता है, 100 मतलब इतना होगा ज्यादा से ज्यादा, ये आपका 100 डिग्री हो गया, लिख दो यहाँ पे 100 डिग्री। 20 डिग्री कितना होगा, ज्यादा से ज्यादा इतना होगा 20 डिग्री, ये इतना होगा 20 डिग्री, बना दो 20 डिग्री को, 20 डिग्री। उसके बाद क्या है 50 डिग्री, 50 डिग्री ज्यादा से ज्यादा मुझे लगता है ना 50 डिग्री ज्यादा से ज्यादा इतना होगा, ठीक है, ये होगा 50 डिग्री, ये होगा आपका 50 डिग्री। और ये जो बचा हुआ इतना एंगल है ना, ये पूरा होगा 190 डिग्री। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली 180 सीधा लाइन होता तो 180 से ज्यादा होगा ना 190 डिग्री। तो इस प्रकार से आपका चीजें बनेगा। ये बन गया आपका पाई डायग्राम कंप्लीट। लेकिन एक छोटा सा चीज रह गया, अगर आप नहीं करोगे तो मार्क्स कटेगा। क्या? इसके अंदर उसका नेमिंग करना। नेमिंग क्या? देखो ध्यान से, नेमिंग क्या? ये जो 100 डिग्री आपने बनाया ये किस चीज का बनाया है? हेमोग्लोबिन शॉर्टेज का। तो ये आप लिखो यहां पे हेमोग्लोबिन, हेमोग्लोबिन शॉर्टेज, शॉर्ट जो भी है लिख देना, ठीक है। अगला 20 डिग्री का कॉलम क्या है? कैटरेक्ट। 20 डिग्री वाले को क्या हुआ है, यहां पे लिख देना, एरो मार के जगह नहीं है तो ऊपर लिख देना कहीं पे कैटरेक्ट, जो भी है स्पेलिंग प्रॉपर लिख देना। पचास पर, पचास डिग्री वाले को, 50 डिग्री वाले का क्या है? रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, मतलब इस चीज को क्या है? रेस्पिरेटरी, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर लिख दो यहां पे, लिख दिया। एंड जो 190 डिग्री वाला है वो हेल्दी वुमेन है, मतलब इतने हेल्दी वुमेन है यहाँ पे, कोई टेंशन की बात है? औरतें देखो कितनी फिट है, हेल्दी वुमेन, ठीक है, एकदम फिट एंड फाइन। तो इस तरीके से आपका ये बन गया पूरा का पूरा पाई डायग्राम या फिर पाई चार्ट जिसको बोलते हैं, ये आपका तैयार हो गया है। दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछेगा, फुल मार्क्स मिलेगा, इस तरीके से करके जाओगे तो मजा आ गया करके। दुआ करो यार आ जाए एग्जाम में पाई चार्ट, या फिर यही क्वेश्चन आ गया उठा के, मजा आ गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 17, बेहतरीन तरीके से हमने पूरा का पूरा सॉल्व करके दिखा दिया है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको हमारे साथ काफी बढ़िया लगा होगा, ठीक है। चले हम आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और आखिरी question of this video, this chapter, this problem set, this series, जो भी आपको बोलना है बोलो। आखिरी वीडियो है, इसके बाद प्रॉब्लम सेट आने बंद हो जाएंगे आपके लिए, रेगुलर जो आ रहे थे। उसके बाद और भी कुछ वीडियोस लाऊंगा, टेंशन मत लेना यार, आपके लिए तो काम करता ही रहता हूं मैं, ठीक है। चलो ओके, क्या बोल रहा है क्वेश्चन, समझो इसको। On environment day students in school planted 120 tree under plantation project. एक प्लांटेशन प्रोजेक्ट स्कूल में होता रहता है, तो उन्होंने क्या लगाया है, कितने, कहां गया, 120 ट्री लगाए, 120 ट्री को प्लांट किया। क्वेश्चन पूछा है कि इसको पाई डायग्राम से बताना है, लेकिन ट्रीज 120 टोटल ट्रीज प्लांट किए, तो यहां पे चाहिए तो लिख दो यहां पे कि टोटल ट्री जो है, टोटल ट्रीज प्लांटेड, कितने ट्री प्लांट हुए भैया, 120 ट्री प्लांट हुए, जिसमें से बहुत सारे ट्री जो है वो अलग-अलग किस्म के हैं। जैसे कुछ है करंज के, करंज अब नॉर्मली बहुत अलग-अलग हिंदी नाम दिया हुआ है तो करंज बोलते हैं उसको, 20 ट्री करंज के है। बेहादा, बेहाड़ा बोलते, बेहड़ा बोलते, 28 ट्री है। अर्जुन का पेड़ तो नाम सुना हुआ है, अर्जुन की छाल, अर्जुन पेड़ बोलते हैं ना, अर्जुन का पेड़ 24 पेड़ है।
बकुल का पेड़ जो है वो 22 है, नाम है, पेड़ का नाम है मेरा, मतलब किसी बच्चे का नाम नहीं है ये, ये किसका नाम है, ये किसी ट्री का नाम है। जैसे मैंगो ट्री, बनियान ट्री होता है ना, वैसे ये बकुल का ट्री है। वैसे ये कड़ू नीम, कड़ू नीम पता ही है आपको 26 है। तो उसका बनाना है हमको चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे नेम ऑफ ट्री या फिर ट्री नेम, जो भी है, ट्री नेम, इसका एक कॉलम बन जाएगा, ट्री नेम का बन जाएगा। उसके बाद number of trees, number of trees का एक कॉलम बन जाएगा, बना दो। एंड हमारा लास्ट में आ जाएगा फेवरेट वाला, जो कि है सेंट्रल एंगल, जिसको हम लोग थीटा बोलते हैं। इसके बिना तो हमारा पाई डायग्राम बन नहीं सकता, जरूरी है। चलो लाइन खींच दो, बन गया लाइन, ओके। अब जो चीज है टाइप ऑफ पेड़ कौन कौन से है भैया लिख दो ना। करंज है, करंज के बाद क्या है, बेहाड़ा है, बेहाड़ा बेहादा जो भी है, अर्जुन है, अर्जुन, बकुल, और लास्ट में क्या है भाई, कड़ू नींब। लिख दो यहां पे कड़ू नींब लिख दिया। इसमें भी पार्टीशंस मार दो, चलो लाइन खींच दो फटफट फटाफट तरीके से। लाइन मैंने खींच दिया, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया। समझ में आ रहा है कि नहीं दोस्तों? बहुत ईजी है, आप लोग अपना स्पीड बढ़ा लो यार, 1.25 1.5 की स्पीड से देख लो। अगर आपको स्लो लग रहा होगा तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर आप पहले की तरह फास्ट फटफट फटफट पढ़ाते थे। देखो यार अब तीन साल साढ़े तीन साल हो गया बोलते बोलते गले की भी वाट लग चुकी है। डॉक्टर तो बोलता है मत बना वीडियो, मत चिल्ला इतना, लेकिन फिर भी यार आप लोग के लिए मैंने लाइफ डेडिकेट कर दी है, तो जब तक एकदम बेड रेस्ट पे नहीं आता तब तक तो काम करना ही है <laughs> है कि नहीं? चलो अब देखो नंबर ऑफ ट्रीज कितना है 20, सॉरी करंज कितना है 20, बेहाड़ा कितना है 28 लिख दिया, अर्जुन कितना है 24 है, उसके बाद 22 और 26 लिख दिया। इसका काम खत्म। अभी निकालना है हम लोग को main central angle. Central angle निकालेंगे, चलो फटाफट से। क्या है central angle? Formula score, number of score upon total number of score multiply by 360। Number of score 20, total कितने हैं पेड़ 120 मल्टीप्लाई बाय 360। निकालो, एक जीरो एक जीरो कैंसिल, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, बराबर three multiply by twenty is sixty degree. आ गया आंसर। नेक्स्ट अट्ठाईस अपॉन एक सौ बीस मल्टीप्लाई बाय थ्री सिक्सटी, एक जीरो एक जीरो कैंसिल, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा thirty six, three multiply by twenty eight, eight three जा ट्वेंटी फोर, टू कैरी थ्री टू जा सिक्स सेवन एट, एटी फोर डिग्री आ गया। तीसरा ट्वेंटी फोर वाला है, ट्वेंटी फोर अपॉन एक सौ बीस मल्टीप्लाई बाय तीन सौ साठ, ठीक है, जीरो जीरो कैंसिल, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा thirty six, three multiply by twenty four, four three जा ट्वेल्व, वन कैरी थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन, सेवेंटी टू डिग्री आ गया। ठीक है, सेवेंटी टू डिग्री छोटा लिखता हूं। ठीक है, ट्वेंटी टू का निकालो, twenty two upon एक सौ बीस मल्टीप्लाई बाय तीन सौ साठ इज इक्वल टू निकालो, एक जीरो जीरो कैंसिल, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा thirty six, three multiply by twenty two, three two जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, सिक्सटी सिक्स डिग्री आ गया। एंड लास्ट में है ट्वेंटी सिक्स का, इसको भी निकाल लेते हैं, twenty six upon one twenty multiply by three sixty, 0 0 गेट्स कैंसिल, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थ्री मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी सिक्स करो तो थ्री सिक्स जा एटीन, वन कैरी, थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन, सेवेंटी एट डिग्री। तो इस तरीके से हमने हर एक एंगल निकाल दिया। अब जब सेंट्रल एंगल निकल गया तो हमारा आखिरी पड़ाव क्या होता है, जो कि होता है दोस्तों हमारा पाई चार्ट या फिर पाई डायग्राम, करेक्ट। तो चलो फटाफट से कैलकुलेट करते हैं हमारा पाई चार्टवा। पाई चार्टवा, चार्टवा निकालते हैं हम लोग, चार्ट को हम लोग को निकालना है पाई को, ठीक है। चलो ये हो गया हमारा सर्कल, व्हाइट लू व्हाइट, हाँ चलो ये हमारा चार्ट भाई साहब, गोल बनेंगे एकदम गोल मटोल। ये हमारा यहाँ पे एक बीच का लाइन, करेक्ट, ओके। ये एक सर्कल बन गया, एक सेंटर पॉइंट आ गया। उसके बाद हमें क्या करना होता है, यहां से कहां गया भाई, हाँ एक स्ट्रेट लाइन खींच लेना जो कि आपका रेफरेंस रहेगा। अब आपको प्रोट्रैक्टर लेना है, एक एक एंगल प्लॉट करते जाना है। चलो सबसे पहले साठ डिग्री, साठ डिग्री कहां बनेगा, लगभग यहां के आसपास बनेगा, ये आपका साठ डिग्री हो गया, ठीक है, लिख दो सिक्सटी। आपके प्रोटेक्टर से बनाना है, मैं अंदाजे से बना रहा हूं, मेरे पास प्रोटेक्टर नहीं है, मेरा चोरी हो गया प्रोटेक्टर <laughs> ठीक है, मजाक कर रहा हूं, लेकिन कहीं तो गया यार, मेरे को नहीं मिल रहा है सच में। लेकिन आप लोग एंगल प्रोटेक्टर सिक्सटी डिग्री बना लोगे। ये आपका हो गया सिक्सटी डिग्री, अगला एटी फोर। अब आप इस पे प्रोटेक्टर रखो, इस लाइन पे प्रोटेक्टर ऐसा रखो, वाकड़ा जो भी है, एटी फोर डिग्री प्लॉट करो तो वहां से एटी फोर कैसे बनेगा, लगभग ये स्ट्रेट नाइनटी होगा, नाइनटी से का मतलब यहां के आसपास होगा एटी फोर, तो ये आपका बन गया, इतना होगा एटी फोर, ये आपका क्या बन गया एटी फोर डिग्री। अंदाजा, मैं अंदाजा के हिसाब से बना रहा हूं, ठीक है। अगला है सेवेंटी टू डिग्री। अब इस, इस लाइन पे प्रोटेक्टर रखोगे और सेवेंटी टू बनाओगे तो सेवेंटी टू कितना आएगा, लगभग इतना आ जाएगा, सेवेंटी टू के आसपास आएगा सेवेंटी टू। चलो ठीक है, सेवेंटी टू आ गया, ये आ गया seventy two degree. Next sixty six degree, sixty six अगर हम यहां से स्ट्रेट लेंगे इसके आसपास सिक्सटी सिक्स आ जाना चाहिए, ठीक है ना। ये हो जाएगा आपका सिक्सटी सिक्स डिग्री और बचा हुआ ऑटोमेटिकली आ जाएगा सेवेंटी एट डिग्री। तो इस प्रकार से आपने सभी एंगल बना दिया, लेकिन सभी एंगल कितने किसके हैं वो आपको लिखना जरूरी है। तो एंगल लिखो, सिक्सटी डिग्री किसका है, करंज का है, तो लिख दो यहाँ पे करंज ट्री, करंज ट्री लिखना है, ट्री लिख दो, नहीं तो सिर्फ करंज लिखोगे तो भी चलेगा। एटी फोर वाला बेहाड़ा, ये वाला क्या है, बेहाड़ा लिख दिया। सेवेंटी टू वाला क्या है, अर्जुन, ये लिख दो उसको अर्जुन लिख दिया। नेक्स्ट सिक्सटी सिक्स वाला क्या है, बकुल, सिक्सटी सिक्स वाला, ये सिक्स है, हाँ सिक्सटी सिक्स, नहीं तो आप लोग को कुछ और ही लगेगा, सिक्सटी सिक्स, ठीक है। ये क्या है भाई, बकुल, बकुल है ना, हाँ बकुल। और ये लास्ट वाला सेवेंटी एट कड़ू नींब।
आ गया, बन गया पाई चार्ट हमारा। तो इस तरीके से जो भी एग्जाम्पल्स थे हमने सॉल्व करा दिया, और उम्मीद करता हूं कि अगर एग्जाम में किसी भी प्रकार का पाई चार्ट आपको पूछेगा तो you know very well how to solve that particular example. तो इसी के साथ दोस्तों हमारा ये पूरा का पूरा प्रॉब्लम सेट होता है कंप्लीट, एंड इसी के साथ ये पूरा का पूरा entire problem set series of maths one is also gets completed. बहुत अच्छा लगता है यार कभी कभी यार, हमने इतना साल से, तीन साल से लगातार आपके लिए प्रोवाइड किया, सेम सिलेबस लगभग दो दो बार पढ़ाया, इतना चीजें प्रोवाइड की, one shot revision, LMR revision, Udaan batch के रिवीजन, लाइव रिवीजन और कई अनगिनत वीडियो हमने बना रखे हैं। हमको खुद नहीं पता कि हमने कितने सारे बना रखे हैं, आपके लिए वीडियोस प्रेजेंट है। बस उस वीडियो को देखो, जितना हो सके कंसेप्ट क्लियर करो, लेकिन अपने एंड से प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। कितना भी हम पढ़ा ले यहाँ पे, अगर आप अपने तरफ से खुद से एग्जाम्पल्स को सॉल्व नहीं करोगे, उसको प्रैक्टिस नहीं करोगे, तब तक शायद उतना बात नहीं बनेगा। तो यार अपने एंड से मेहनत करते रहना। मेरा तो बस एक ही सपना है, आप में से कुछ लोग 98, 99% तक स्कोर करे, बोर्ड एग्जाम में टॉपर बन के निकले, यही मेरा एक सपना है और शायद इसी से मुझे खुशी होती है। तो प्लीज इस सपने को साकार जरूर से करना। जल्दी मिलेंगे हम आगे और भी बहुत सारी चीजें जब लाएंगे, तो हमारे साथ बने रहना, प्यार देते रहना। इसी के साथ ये पूरा का पूरा प्रॉब्लम सेट सीरीज करते हैं कंप्लीट। ये वीडियो, ये सीरीज, ये कैसा लगा आप लोगों को जरूर से कमेंट करके बताना, और आपको क्या-क्या चीज की जरूरत है तो आप वो भी कमेंट कर सकते हैं। वैसे किसी चीज की कमी तो होगी नहीं क्योंकि हर चीज पढ़ा रखा है, लेकिन एक चीज जो है जो कि लाइव रिवीजन आपका जो इस साल का होगा, इस साल के बोर्ड एग्जाम के लिए 2024 के लिए, तो हम ला देंगे, टेंशन मत लेना, बने रहना हमारे साथ, प्यार देते रहना, अपने दोस्तों को भी जोड़े रखना, इस चैनल पे पढ़ाई करते रहना। Keep watching, keep learning hard. Channel पे फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो, अच्छे से देखो। फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.